दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को बेहतरीन कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में मिली हार का शिकार होगी अफ़गानिस्तान की टीम या फिर अफ़गानिस्तान की टीम पलटवार कर भारत की आँखों में और भी ज़्यादा आँसू डाल देगी। जी हाँ दोस्तों, भारत और अफ़गानिस्तान के बीच आज इतने बजे से पहला टी मुकाबला खेला जाने वाला है। तो आखिरकार पहला मुकाबला कब से और कहाँ पर खेला जाएगा और इसका लाइव टेलीकास्ट आप कैसे देख पाएँगे, ये तो हम आपको बताएँगे ही। साथ ही साथ दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है, ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा और viratkohli में कौन बेहतर बल्लेबाज है? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है, भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में हार का सामना करके आई है और ऐसे में भारतीय टीम वेस्टइंडीज के खिलाफ सीरीज़ खेलने के लिए तैयार है। लेकिन इसी बीच भारत और अफ़गानिस्तान के बीच में टी सीरीज़ खेली जाने वाली है। दोस्तों, भारत और अफ़गानिस्तान के बीच तीन मैचों की टी सीरीज़ खेली जाएगी, जिसकी तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं। सबसे पहले आंकड़ों की बात करें तो भारत और अफ़गानिस्तान के बीच अब तक कुल तीन बार टी फॉर्मेट में आमना सामना देखने को मिला है, जहाँ तीनों बार भारत को शानदार जीत मिली है। तो वही मुकाबले में मौसम और पिच का हाल बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, जहाँ लखनऊ के स्टेडियम पर होने वाले इस मुकाबले में पिच महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। यहाँ की पिच काफ़ी अच्छी है और यहाँ तक कि बल्लेबाजों के साथ गेंदबाजों को भी काफ़ी मदद मिलेगी। स्पिनरों को धीमे स्वभाव के कारण गेंदबाजी में फ़ायदा मिलेगा और इस पिच पर 160 औसत स्कोर है तो वहीं लखनऊ में काफ़ी ज़्यादा गर्मी होगी और दूसरी पारी में नमी का आना मुकाबले को प्रभावी बनाएगा और मुकाबले में बारिश की कोई संभावना नहीं है। लेकिन इस मुकाबले में भी टॉस महत्वपूर्ण निभा सकती है क्योंकि इस मैदान पर पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ज़्यादा मुकाबले में जीत पाई है और ऐसे में पहले गेंदबाजी कर टीम जीत दर्ज करने की कोशिश करेगी। तो दोस्तों, इस मुकाबले में दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार है, जहाँ अफ़गानिस्तान की तरफ़ से पारी की शुरुआत करने रहमतुल्लाह गुरबाज और हजरतुल्लाह उतरेंगे तो वहीं मध्यक्रम में इब्राहिम जादरान, करीम जनत और नजीबुल्लाह आएँगे तो वहीं ऑलराउंडर के रूप में मोहम्मद नबी और राशिद खान खेलते हुए दिखाई देंगे। वहीं गेंदबाज के तौर पर नवीन उल हक, फजल हक फारूकी, फरीद मलिक और मुजीबुर रहमान खेलते नज़र आएँगे। तो वहीं भारत की तरफ़ से रोहित शर्मा और shubmangill पारी की शुरुआत करेंगे। वहीं मध्यक्रम में viratkohli, Surya Kumar Yadav और विकेटकीपर के रूप में ईशान किशन की जगह पर संजू सैमसन खेलते दिखाई देंगे और इसके अलावा ऑलराउंडर के रूप में hardikpandya और रविंद्र जडेजा खेलते नज़र आएँगे। वहीं गेंदबाज के तौर पर युजवेंद्र चहल फिरकी गेंदबाजी का डिपार्टमेंट संभालेंगे। साथ में तेज गेंदबाज के तौर पर मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और उमरान मलिक खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो वहीं भारत और अफ़गानिस्तान के बीच होने वाला मुकाबला लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम पर खेला जाने वाला है, जहाँ पर भारत और अफ़गानिस्तान के बीच ये मुकाबला भारतीय समय अनुसार शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। वहीं इस मुकाबले में लाइव कवरेज तो छह बजे से शुरू हो जाएगी, तो वहीं सात बजे टॉस करने का समय आ जाएगा और साढ़े सात से पहली गेंद फेंकी जाएगी।
और ऐसे में ये मुकाबला रोमांचक होगा। आपको बता दें, इस मुकाबले का लाइव प्रसारण स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देख सकते हैं और ऑनलाइन स्ट्रीमिंग पर आप डिज्नी हॉटस्टार ऐप डाउनलोड करके इसका आनंद उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, अफ़गानिस्तान और भारत के बीच होने वाले मुकाबले में कौन सी टीम जीत दर्ज कर पाएगी? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।